नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। अभिनंदन है आप सभी का एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में। आप सभी को करबद्ध होकर प्रणाम करता हूं और वो प्रणाम इसलिए करता हूं कि मतलब पिछले ये जो सीरीज स्टार्ट की है तब से लेकर जो कमेंट्स हैं वो एक ही प्रकार के आ रहे हैं कि सर बहुत अच्छी क्लासेस हैं। तो 100% जिसे कहते हैं ना कि रिजल्ट 100% कुछ रहता नहीं है, तो अभी तक इन क्लासेस का जो रिजल्ट है वो 100% है कि सर बहुत अच्छी क्लासेस हैं और आप इन्हें जारी रखिएगा। और बहुत से बहन और भाई फ़ोन करते हैं कि सर आप, आपसे बात करके हमें अच्छा लगा कि आप खुद बात कर रहे हैं। देखिए मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं, मैं तो इंसान हूँ, आप जैसा आप जैसा ही एक अभ्यर्थी रह चुका हूँ और पढ़ाना मेरा शौक़ है, हॉबी है और अच्छा पढ़ा रहे हैं, आपका फ़ायदा हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। आप बस इतना ही है, अगर आपको वास्तव में अच्छा लग रहा है और आप मन से चाहते हैं कि सर आप बहुत अच्छी क्लासेस दे रहे हो तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बस मैं ये चाहता हूँ मेरी हर क्लास जो है वो जिस प्रकार Nd Grade में क्लासेस बहुत अच्छे मतलब हज़ारों लाखों स्टूडेंट्स तक पहुंची थी, वैसे ही मेरी क्लास पहुंचनी चाहिए। बस इतना ही आप करते रहो, देखते जाइए आगे आगे। जो एजुकेशन जो है उसको धंधा नहीं बनने देंगे, उसको एकदम ज़रूरतमंद बच्चों तक लेकर आएंगे। आप मैं हम प्रयास कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों का सहयोग बहुत ज़रूरी है, ठीक है। पिछली बार कोर्स लॉन्च किए थे, इस बार कोर्स भी लॉन्च नहीं किया, इस बार पूरा निःशुल्क है। हो सकता है बहुत जल्द मैं आपको एक ऐसी गुड न्यूज़ दूं कि आपका जो फर्स्ट पेपर है वो भी मैं बहुत जल्द निःशुल्क स्टार्ट करवाने जा रहा हूं। बस पूरा रात दिन मेहनत जारी है और लगता है आपकी बार सिलेक्शन की आपकी बारी है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। केशवदास हमने पढ़ लिया था, उसके बाद हम पढ़ने जा रहे हैं, उसके बाद हम पढ़ने जा रहे हैं वो हैं चिंतामणि। तो जैसा कि मैं अक्सर बोलता हूं, आपने सुना होगा कि चिंतामणि ने पूरी पूरी चिंता की थी। जैसे केशव के जीवन पे 555 का खतरा है, 1555 से 1617 है, वैसे ही चिंतामणि ने पूरी पूरी चिंता की थी। 1600 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था पूरा पूरा, और इन्हें रीतिकाल का प्रवर्तक कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल एआरसी ने। क्या कहा है? रीतिकाल का प्रवर्तक कहा है। मेरी तो राइटिंग और खराब है बस, बाकी तो बढ़िया है, एक राइटिंग थोड़ी सी क्या है सेट ही नहीं बैठती। चलिए कोई बात नहीं, इसीलिए तो लिख के लाने लग गए, है ना। रीतिकाल के प्रवर्तक कहे जाते हैं। इनकी कुछ मैं आपको बता दूं, मैंने आपको कल भी बताया था कि ये रसवादी आचार्य माने जाते थे। रसवादी आचार्य थे ये, क्या थे? रसवादी आचार्य थे। और इन्होंने मम्मट का, इन्होंने मम्मट का अनुसरण किया था। इन्होंने जो सर्वाधिक अनुसरण किया था वो याद रखें, वो किसका किया था? मम्मट का अनुसरण किया था। और ये रीति को, जो चिंतामणि है, रीति को काव्य का स्वभाव मानते हैं। क्या मानते हैं? रीति को काव्य का स्वभाव मानते हैं। ये याद रखिएगा, ये याद इसलिए रखिएगा क्योंकि हम, हमारे सिलेबस में रीति भी है, गुण भी है, अलंकार भी है, तो ये रीतिकाल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं इनकी रचनाओं की। तो रचनाओं में पहली रचना आती है काव्य कल्पतरु। क्या है? काव्य कल्पतरु। क्या यही रचना है या नहीं रचना है, बताओ देखें। चिंतामणि की जो रचना है ये रचना नहीं है, तो आप कहोगे सर कौन सी है? आप जानते हैं कि वो रचना का नाम है कवि कुल कल्पतरु। क्या रचना है? कवि कुल कल्पतरु है। वो गलत लिखा हुआ है वहां पे, काव्य क, आप नोट्स आपके पास हैं, काव्य कल्पतरु की जगह कवि कुल कल्पतरु, ये इनकी रचना का नाम है। क्या नाम है? कवि कुल कल्पतरु, जो कि 1650 में लिखी गई रचना है। कब की है? 1600 में इनका जन्म हुआ था, 1650 में इन्होंने ये रचना लिखी थी। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि इसमें कितने अध्याय हैं तो आप ध्यान रखिएगा इसमें 8 प्रकरण हैं। कितने हैं? ये 8 प्रकरणों में लि-, अ, मतलब ये रचना पूरी है। अ, प्रकरण कह दो चाहे अध्याय कह दो, एक ही बात है। 8 प्रकरण या फिर 8 प्रकरण या मैं इसको कह दूं क्या है, अध्याय है। 8 प्रकरण या अध्याय हैं। और इसके बारे में और तो क्या है, एक तरह से कहते हैं कि ये रचना मम्मट के काव्य प्रकाश का ही अनुवाद सा प्रतीत होता है। उसके बाद उसकी दू-, दूसरी रचना जो है वो रसविलास है। रसविलास ये क्या है? ये रसविलास की खास बात यह है, भानुदत्त की जो रसमंजरी है, ये उस भानुदत्त की रसमंजरी का अनुवाद ही मान लो आप लोग। क्या है? भानुदत्त की रसमंजरी का अनुवाद है रसविलास। ठीक है, उसके बाद आती है श्रृंगार मंजरी। क्या रचना है? श्रृंगार मंजरी, जो कि यहां नहीं लिखी हुई है, मैं आपको बता देता हूं, एक्स्ट्रा लिख देता हूं। एक रचना और है इनकी, श्रृंगार मंजरी। क्या रचना है? श्रृंगार मंजरी। तो कवि कुल कल्पतरु हो गई और रसविलास हो गई और श्रृंगार मंजरी हो गई। नीचे आपके काव्य विवेक और काव्य प्रकाश, ये दो रचनाएं और भी लिखी हुई है। बिल्कुल ये दोनों रचनाएं इनकी है। ठीक है, इसके अलावा मैंने कल आपको और भी बताई थी रामाश्वमेघ, बताई थी कि नहीं बताई थी? रामाश्वमेघ। इसके अलावा कल मैंने आपको एक रचना और बताई थी कृष्ण चरित। ये कब बताई थी? मैंने आपको बताया था इनके प्रबंध काव्य, ये इनके क्या हैं? प्रबंध काव्य हैं। वो अलग बात है कि इतने चर्चित नहीं हैं, लेकिन है इनके क्या है? प्रबंध काव्य है। ठीक है ना। इसी तरह से इनका एक, एक रचना और है छंद विचार। ये बता दी क्या नहीं बताई? छंद विचार। ठीक है, और इनकी ये पंक्ति है जो बहुत प्रसिद्ध है कि अवलोकन में पलके न लगे पलकों अवलोक बिना ललके। तो ये जो पलके अलके, बस इसको यूं ही सेट कर लो, अवलोकनी। अब सर सेट कैसे करें, सेट होती नहीं है, भूल जाते हैं, है ना। तो पलकें आप यूं बंद कर लो, बंद कर लो कि जब चिंतामणि ज़्यादा चिंता किया करता था, पूरी पूरी चिंता किया करता था, तो उनकी पलकें बंद हो जाती थी। ज़्यादा चिंता करते थे तो क्या करते थे, आंखें बंद करके चिंता करते थे तो उनकी पलकें हो जाती थी बंद। बस इस तरीके से याद कर लो, और क्या है। मतीराम चोर है, देखो कोई पर्सनली मत ले लेना, मतीराम, मतीराम चोर है क्योंकि इनका जन्म हुआ था 1604 ईस्वी में। तो देखिए तीनों के जन्म याद कर लिए हमने। केशव के जीवन पे 555 का खतरा है, चिंतामणि ने पूरी पूरी चिंता की थी। और मतीराम चोर है यानी मतीराम जो हैं वो 1604 में इनका जन्म हुआ था। और रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि मतीराम की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़ और किसी कवि में मतीराम की सी चलती भाषा और सरस व्यंजना नहीं मिलती। देखो क्या लैंग्वेज को समझना, मतीराम की प्रशंसा करते हुए लिखते हैं कि रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में जो प्रारंभिक कवि हैं, जो बिहारी है, पद्माकर है, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़कर और किसी कवि में मतीराम की सी चलती भाषा और सरस व्यंजना नहीं मिलती, पद्माकर को छोड़कर। यानी पद्माकर को श्रेष्ठ बताया है मतीराम। यानी एक तरह से यूं मान सकते हैं कि मतीराम की तुलना किस क-, रामचंद्र शुक्ल ने मतीराम की तुलना, मतीराम की तुलना जो है वो भाषा को लेकर किस कवि से की है, वो पद्माकर से की है। मैंने आपसे कहा कि ये जो डेफिनेशन होती है ना, परिभाषाएं विद्वानों की, उनमें से प्रश्न निकलते हैं आजकल, लैंग्वेज वहां से तैयार होती है। तो इन परिभाषाओं को समझ लेना चाहिए कि मतीराम की प्रशंसा करते हुए लिखते हैं कि रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में मत पद्माकर को छोड़कर और किसी कवि में इतनी चलती हुई भाषा और सरस व्यंजना नहीं मिलती। कहते हैं उनकी भाषा में नाद सौंदर्य विद्यमान है। नाद सौंदर्य, भाव सौंदर्य है ना, ये सौंदर्य हमें रीट लैंग्वेज सेकंड में हमारे थे और मैंने क्लासेस दी थी, और ये क्लासेस मेरी सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध क्लासेस में से एक है, नाद सौंदर्य वगैरह की जो क्लासेस हैं। रामचंद्र शुक्ल कहते हैं आगे कि मतीराम की कविता में न तो भावों की कृत्रिमता यानी कृत्रिम भाव नहीं है, और न ही भाषा की, यानी भाषा और भाव दोनों ही जो हैं निष्पक्ष हैं, और यूं कहें दोनों ही जो हैं वो, आ, मतलब स्वतः ही स्फूर्त हैं, मतलब नेचुरल हैं, प्राकृतिक हैं, कृत्रिम नहीं है, अकृत्रिम है। और भाषा तो इनकी शब्द आडंबरों से मुक्त है, यानी अनावश्यक चमत्कार डालने के लिए अलंकारों को, छंदों को जबरदस्ती नहीं थोपा गया है। शब्दाडंबरों से मुक्त भाषा का प्रयोग करने वाले रामचंद्र शुक्ल के अनुसार रीतिकाल के किस कवि की भाषा शब्दाडंबर से मुक्त है, तो वो हैं अपने मतीराम। देखो ऐसे ही बनते हैं प्रश्न, ऐसे ही प्रश्न बनते हैं।
मतीराम सत्सई के दोहे भी बिहारी सत्सई की टक्कर के हैं। रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि मतीराम सत्सई के जो दोहे हैं वो भी क्या हैं, बिहारी सत्सई के दोहे के टक्कर के हैं। मतलब बिहारी सत्सई तो टॉप है ही, गागर में सागर भर रहा है, लेकिन मतीराम सत्सई के दोहे भी जो हैं वो कम नहीं हैं, ये बात कहते हैं। नगेंद्र कहते हैं कि मतीराम श्रृंगार रस का विवेचन करने वाले कवियों में प्रथम स्थान पर आते हैं। श्रृंगार रस का जैसा विवेचन मतीराम ने किया है वैसा अन्य किसी और कवि ने नहीं। ये बात एक तरह से कौन कहता है, नगेंद्र कहते हैं कि मतीराम ने जो श्रृंगार रस का विवेचन किया है वो अतुलनीय है, उससे किसी की तुलना नहीं की जा सकती। मतीराम के बारे में काफी कुछ जाना हमने। इनकी एक पंक्ति है प्रसिद्ध, कुंदन को रंग फीको लागे झलके अति अंगनी चारु गोसाई, है ना। मतलब नायिका के सौंदर्य के आगे कुंदन का रंग भी जो है फीका लगता है। इनकी कुछ रचनाएं देखते हैं। कौन कहता है, भूल जाते हैं रचनाएं, हम भूलते ही नहीं है। ललित ललाम, ये जो ललित ललाम है ये भाव सिंह हाड़ा के आश्रय में लिखी थी। किसके आश्रय में लिखी थी? भाव सिंह हाड़ा के आश्रय में लिखी थी ललित ललाम। आप मुझे बताओ, हमारे मन के जो भाव होते हैं जिसे हम फीलिंग्स बोलते हैं, वो सुंदर होती है कि नहीं होती? और ललित का अर्थ क्या होता है? सुंदर। तो जो ललित ललाम, ये सबको पता है कि ललित ललाम जो है वो मतीराम की है, लेकिन किसके आश्रय में लिखी ये याद करने के लिए आप यूं रख सकते हो कि ललित का मतलब सुंदर है, और सुंदर तो हमारा भाव होता है, हमारा मन होता है, न कि हमारा चेहरा होता है। मतीराम सत्सई, ये भोगनाथ, जो भोगीनाथ आता है कहीं कहीं, भोगनाथ के आश्रय में लिखी थी। मतीराम जो सत्सई है वो किसके आश्रय में लिखी थी? भोगनाथ के आश्रय में लिखी थी। ठीक है, ललित ललाम हो गई। हाँ, उसके बाद है अलंकार पंचाशिका ज्ञानचंद्र के आश्रय में लिखी थी। वृत्त कौमुदी, ये भी इनकी एक प्रसिद्ध रचना है जो स्वरूप सिंह बुंदेला के आश्रय में लिखी थी। स्वरूप सिंह बुंदेला के आश्रय में लिखी थी। इसके अलावा फूल मंजरी आगरा में जहांगीर के आश्रय में साठ दोहे, ये यहां पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। साठ दोहों में किसी एक फूल का वर्णन किया गया है, ठीक है ना, एक फूल का वर्णन किया गया है। अब आपसे पूछ लिया जाए कि मतीराम का कौन सा ग्रंथ बिहारी का अनुकरण करता है, तो वो ग्रंथ मतीराम सत्सई है। इन्होंने बिहारी सत्सई के अनुकरण पर जो है मतीराम सत्सई लिखी थी, ठीक है ना। उसके अलावा इनका एक, इनकी एक और रचना भी है रसराज। रसराज भी इनकी एक रचना है, इस, इसके बारे में भी ध्यान रखना। तो ललित ललाम हो गई, मतीराम सत्सई हो गई, अलंकार पंचाशिका हो गई, ठीक है, वृत्त कौमुदी हो गई, ठीक है। अब वृत्त कौमुदी के बारे में एक चीज और बताता हूं। वृत्त कौमुदी में पांच प्रकाश हैं, यह भी ध्यान रखें। वृत्त कौमुदी में क्या है? पांच प्रकाश हैं। समझ गए आप बात? वृत्त कौमुदी में पांच प्रकाश हैं। और आ, मतलब ये जो वृत्त कौमुदी और फूल मंजरी, इन दोनों के बारे में एक खास बात बता देता हूं। वृत्त कौमुदी और फूल मंजरी के बारे में बताता हूं। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, इन दो रचनाओं के बारे में बता रहा हूं मैं, वृत्त कौमुदी और फूल मंजरी। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र और बच्चन सिंह के अनुसार ये दोनों रचनाएं, वो दो मतलब विश्वनाथ प्रसाद मिश्र और बच्चन सिंह कहते हैं कि वृत्त कौमुदी और फूल मंजरी इस मतीराम की नहीं है, इनको लिखने वाला कोई और मतीराम था, जबकि बाकी विद्वान ऐसा नहीं मानते हैं। खैर हमें इतना डीप जाना ही नहीं है, लेकिन थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको कलकेशव की कुछ रचनाएं बताई, उसमें आपको 16 प्रकाश बताए, 16 प्रभाव बताए, उनचालीस प्रकाश बताए, 33 प्रकार प्रभाव बताए, है ना, 22 बताए। तो ये इधर मैंने 5 प्रकाश बता दिए, अभी मैंने 8 प्रकरण बताए थे आपको। याद रखना, अभी आपको बहुत इजी लग रहा है कि हाँ सर बता रहे हैं, हम नोट करते जा रहे हैं नोट्स में, लेकिन याद रखें मैं फिर बोल रहा हूं, पढ़ने का पढ़ो वैसे हमने पढ़ा जैसे, पढ़ने का तरीका ध्यान रखना। तुम लोग अपना ज्ञान मत लगाओ, बहुत लगा लिया है। एक साल वैकेंसी पीछे होते हो ना, 4 साल पीछे हो जाते हो। यहाँ वैसे भी सरकारी जो नौकरी है ना वो पंचवर्षीय योजना की तरह है, तो थोड़ा सा समझें इस बात को और एक तरीका, सही तरीका चुनें। और सही तरीका क्या है कि आप लोग आगे ना चलें, एक हड़बड़ी ना करें, सर फर्स्ट पेपर के बताओ सर हिंदी तो मैं कर लूंगा, कुछ नहीं होता है, कर लूंगा कर लूंगा कुछ नहीं होता है। आप दिमाग में एक चीज बिठा लो, 150 प्रश्न आएंगे हिंदी के और 75 क्वेश्चन आएंगे, मैं फर्स्ट ग्रेड के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, जीके के। तुम लोगों का पहला टारगेट होना चाहिए हिंदी में जितना आज मैं बता रहा हूं सिर्फ क्लास के बाद में उतना ही रिवीजन करना है। और अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की इच्छा जाहिर हो तो आदिकाल से वापस शुरुआत कर दें कि चलो आज ना सर की क्लास नहीं है, बाई चांस मेरी भी हर 3-4 क्लास के बाद मेरी एक क्लास बंक होती है, मैं कोशिश कितनी भी कर लूँ होती है। तो आप क्या करें, उस खाली स्पेस में पीछे वाला पूरा रिवीजन कर दें बैठे बैठे, आगे पढ़ने की कोशिश ना करें, जितना पढ़ाया उसी को रिवीजन करें, क्योंकि आदिकाल, भक्ति काल, रीतिकाल, इन 3 काल से 15 से 20 प्रश्न आते हैं। ये 3 काल बहुत इंपॉर्टेंट काल होते हैं। अगर ये बट्टे में से बटा ले जाते हो तो भी आपका फायदा है। हमारा टारगेट जो है 150 में से, देखो मैं आपको फिर बताता हूं, 150 में से 125 प्लस रहने का है। मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि 15-20 तो हाबू आते हैं पेपर में, हाईएस्ट 15 हाबू आते हैं, और 15 हाबू हमारे 15 और ले जाते हैं तो एक 30 क्वेश्चन ले जाते हैं, पीछे बच जाते हैं 120। लेकिन फिर क्या होता है कि कुछ हम वो माइनस मार्किंग भी तो होती है, यूं कर कुरा कर हम अटेंडिंग 130 करके आते हैं, फिर 15 गलत हो जाते हैं, फिर 5 वैसे चले जाते हैं, तो पंद्रह पाँच बीस तो गए, तीस में से भी एक सौ दस क्वेश्चन पे आके ठहर जाते हैं। यही सबसे बड़ी गलती है। स्मार्टली तैयारी करो। बहुत जल्द मैं हिंदी साहित्य वस्तुनिष्ठ जो क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ, साथ में ही एक चीज़ और बता देता हूँ, हिंदी पॉइंट पर स्टोर में जाओगे तो हिंदी संपूर्ण पाठ्यक्रम का जो टेस्ट सीरीज कोर्स है, एक तरह का वो कोर्स ही है, ठीक है, वो टेस्ट सीरीज का, उसमें मैंने आज एक वीडियो अपलोड किया है कि उस टेस्ट की क्या खासियत है, वो क्यों लेना चाहिए आपको, तो उसको देखें और फिर परचेज करें। लेकिन टेस्ट सीरीज और नोट्स जरूर लेवें। कईयों को लगता है नहीं नहीं मैं तो नहीं लूंगा, मैं तो कोई मत लो, कोई बात नहीं है सबका। मैं ये नहीं कहता मेरे लेने वालों का ही सिलेक्शन होगा, मैं ये कहता हूं जो ले रहे हैं उनका सिलेक्शन होने की पूरी उम्मीद है अगर वो मेहनत करें तो, क्योंकि मैं वो सारा बता दूंगा जो नोट्स में, लेकिन कम से कम उन्हें पढ़ें, आपको खुद को मूल्यांकन होगा। वो वीडियो देखें फिर आप परचेज करें, उससे पहले आप मत करना, भले आप चाहो। मैंने आज तीनों में वीडियो अपलोड किए हैं और आपको मैंने बताया है कि कब कब कौन से टेस्ट, 21 टेस्ट का शेड्यूल जो है वो टेस्ट सीरीज में बहुत जल्द अपलोड होने वाला है। 21 टेस्ट का एक शेड्यूल अपलोड कर रहा हूं और उसके अकॉर्डिंग 21 टेस्ट होंगे। 21 टेस्ट का मतलब समझते हो आप लोग, 2100 प्रश्न होंगे। फिर उसके बाद में 11 टेस्ट का शेड्यूल और होगा। इस तरह हम तीन स्टेप में चलेंगे। मजाल है कि सिलेक्शन चूक जाए। इस बार मेरा तो टारगेट है मेरे हर स्टूडेंट को 125 से प्लस रखना। फिर अब इसमें आ जाते हैं 75 क्वेश्चन। इसमें से अगर हम एक दिमाग में बिठा के चलें कि सिर्फ और सिर्फ 35 क्वेश्चन सही कर पाएं, इतनी ही तैयारी करेंगे, बेसी हो गए तो ठीक, नहीं तो आप तो 35 की तैयारी कर सा, ठीक है ना। 35 में आप छोड़ना कहीं कहीं, वो मैं आगे बता दूं जब मैं स्टार्ट करूंगा फर्स्ट पेपर तो मैं बताऊंगा कितना होता हो जाता है। आप देख लीजिए, तीन दो पाँच एक छः और एक सौ साठ इंटू दो कितना हो जाता है, 320। यहाँ सिलेक्शन होता है। और आप जो सिलेक्शन से रहते हो वो रहते कहाँ हो, आप आ जाते हो 280 और 290 के, अधिकतर जनसंख्या यहाँ रह जाती है। सिर्फ तुम लोग अब देखो अंतर कितना आया, तुम लोगों ने 10 क्वेश्चन गलत किए और लगभग 3 क्वेश्चन वो ले गया, तो 13 इंटू दो छब्बीस। अब आप 290 में 26 जोड़ लीजिए, आगे वहीं पर 316 के आसपास। बस ये 5 से 10 क्वेश्चन तुम्हें अटेंड करने नहीं आते और इसी कारण से सिलेक्शन से चूक रहे हो। 5 से 10 क्वेश्चन अटेंड नहीं करने आते, उनको अटेंड करने के लिए तुम्हें पूरी क्लासेस लेनी पड़ेगी। नहीं लोगे तो फिर से ढाक के तीन पात वही घूम फिर के आएंगे, सर थोड़ा सा पेपर बिगड़ गया। कब तक कहते रहोगे पेपर बिगड़ गया, बहुत हुआ, अब के टेर मारी है, अर्थात अब के सिलेक्शन की बारी मारी है, बस दिमाग में एक बिठा लो, उस हिसाब से तैयारी करो। चलिए, तो हमने पढ़ा ललित ललाम, भाव सिंह हाड़ा, मतीराम सतसई, भाव अपने क्या नाम है, भोगीनाथ, भोगनाथ लिखा हुआ है, भोगनाथ के आश्रय में अलंकार पंचासी का ज्ञानचंद्र, वृत्त कौमुदी, फूल मंजरी दो इनकी रचनाएं हैं। एक मैंने रचना और बता दी, रसराज, ये भी इनकी रचना है।
आइए भूषण पढ़ते हैं। भूषण, भूषण यानी गहना, गहना मेरा नहीं तेरा है, गहना मेरा नहीं तेरा है, भूषण मेरा नहीं तेरा है। तो 1613 में जन्म हुआ था। इनका मूल नाम था घनश्याम दास डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार, और विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के अनुसार चित्रकूट के राजा रुद्रशाह सोलंकी ने इन्हें भूषण की उपाधि दी थी। तो ये दोनों बातें इंपॉर्टेंट है कि इनको भूषण की उपाधि किसने दी थी, रुद्रशाह सोलंकी ने दी थी। ये वीर रस के कवि कहे जाते हैं। किस रस के कवि कहे जाते हैं? वीर रस के कवि कहे जाते हैं, ठीक है ना। अब ये जो नाम दिया है डॉक्टर नगेंद्र ने घनश्याम दास, बोला कि इनका नाम जो है घनश्याम दास। हमारे गणपति चंद्र गुप्त क्या कहते हैं मैं आपको बताता हूं। अब देखो आप कहोगे सर आपको याद कैसे है? याद क्या होता, मतलब इंटरेस्ट। देखो जितना ये जो लिखा हुआ है ये तो मैंने कितनी बार न जाने पढ़ा है, मेरे Nd Grade exam से लेकर न जाने मैंने कितनी बार पढ़ा है, तो ये तो मुझे याद रहना ही है। अब जब एक्स्ट्रा पढ़ते हैं तब क्या होता है, नई चीज होती है ना, उन्हीं पर दिमाग लगाते हैं, बाकी रिवीजन चलता है, उन्हीं को कैच करते हैं। तो जैसे एक नई चीज मुझे मिली, पहले मुझे नहीं पता था, गणपति चंद्रगुप्त जी सी जी, गणपति चंद्रगुप्त क्या कहते हैं कि इनका जो मू-, आ, मूल नाम था पतिराम या फिर मनीराम था। ये गणपति चंद्रगुप्त कहते हैं कि इनका मूल नाम पतिराम या मनीराम था, जबकि मैंने ऐसा कहीं नहीं सुना पहले, ठीक है। खैर, भूषण शिवाजी और छत्रसाल बुंदेला के आश्रय में रहे। कहा जाता है कि एक बार छत्रसाल बुंदेला ने क्या किया था कि इनकी पालकी को कंधा दिया था। स्वयं छत्रसाल ने, छत्रसाल बुंदेला ने स्वयं पालकी को, इनकी पालकी को कंधा दिया था। कवियों का सम्मान देखिए उस वक्त है ना, कंधा दिया था। तब भूषण ने एक पंक्ति बोली थी, और आप जानते हैं वो पंक्ति क्या है कि शिवा को बखानो की बखानो छत्रसाल को, शिवा को बखानो की बखानो छत्रसाल को। शिवाजी का बखान करूं या छत्रसाल का बखान करूं, एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर हैं, दोनों ही हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि इन दो वीरों का जिस उत्साह के साथ सारी हिंदू जनता स्मरण करती है, उसी की व्यंजना भूषण ने की है और वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। तो एक तो याद रखना, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवि बिहारी हैं, जबकि हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि जो हैं वो भूषण हैं। और ये बात कहने वाला कौन है? रामचंद्र शुक्ल है। कौन है? रामचंद्र शुक्ल है। इनके दो बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ हैं, शिवराज भूषण और शिवा बावनी की रचना महाराज शिवाजी के आश्रय में हुई थी। कौन कौन से? शिवराज भूषण और शिवा बावनी। शिवराज भूषण और शिवा बावनी की रचना जो हुई थी महाराज शि-, अ, शिवाजी के आश्रय में हुई थी। किसके आश्रय में? महाराज शिवाजी के आश्रय में हुई थी।
नगेंद्र क्या कहते हैं? नगेंद्र कहते हैं कि भूषण जो हैं रीति काल का विलक्षण कवि है, ऐसा कवि दूसरा था ही नहीं, क्योंकि और कोई कवि नहीं था जिसने वीर रस की रचनाएं लिखी हो इतनी। तो जहां पूरी परिपाटी श्रृंगार की ओर दौड़ रही थी, कुछ वृंद वगैरह जैसे नीति की ओर दौड़ रहे थे, वहां हमारे भूषण जो हैं वो आ, क्या नाम है उसको, ओज को लेकर चल रहे थे। शिवराज भूषण में 105 अलंकार हैं इस रचना पर, जयदेव के चंद्रालोक। आजकल मैंने देखा है, पिछले कुछ क्वेश्चन में देखा है कि पूछते हैं कि फलानी रचना पे किसका प्रभाव है, फलानी रचना का पूर्वाभास किसमें देखने को मिलता है। तो इस टाइप से ऐसी रचनाओं पर विशेष फोकस करना चाहिए और जब पढ़ो ना तो इस तरह से नोट कर लेना चाहिए, स्टार लगा लेना चाहिए कि भाई मुझे बाकी चीजें तो रिवीजन करनी है, लेकिन जब ये स्टार वाली चीज आ जाए ना तब मुझे इस पर रुकना है दो मिनट और इसको ध्यान से देखना है, है ना। ये देखो पढ़ना वो होता है कि जैसे कोई भी टॉपिक हो, जैसे व्याकरण है, ठीक है, जैसे साहित्य है, सिलेक्शन कब होता है मैं आपको बता दूं, ठीक है। कोई अब कमेंट करने वाले, जैसे एक, एक मैंने कमेंट देखा था एक बार, मेरे चैनल पे कमेंट कर रहा था कि आपका सिलेक्शन तुक्के से हो गया, तो तुक्के से हो गया तो तू भी ले ले तुक्के से सिलेक्शन, तुक्के से सिलेक्शन हो गया तो तू भी ले ले। ऐसे अनावश्यक असामाजिक तत्व जो हैं वो इधर उधर आते हैं। जैसे आपके आस पड़ोस में भी लोग होते हैं जो आपको ताने मारते हैं, रात दिन कहते हैं कि अच्छा सिलेक्शन आपकी बार तैयारी करेंगे, ब फलान जी और लाग गयो, फलान जी और लाग गयो। कुछ लोग आपके मम्मी के पापा के पास आके बैठते हैं और बोलते हैं कि उनका लड़का लग गया, उनकी लड़की लग गई, है ना। तब मम्मी पापा का जो गुस्सा धीरे धीरे ठंडा हो रहा होता है वो और ज़्यादा हावी हो जाता है, है ना। और वो फिर अपने पे सारा निकालते हैं कि वो तो लाग गयो, तू पढ़े ही कौन नहीं, तू तो यही है, तू तो यही है। तो ये जो कुछ असामाजिक तत्व होते हैं आसपास में, इनको इग्नोर करना सीख लीजिए। याद रखें ये आपको जीने नहीं देंगे। ये तो चढ़ते हुए को भी हंसते हैं और उतरते हुए को भी हंसते हैं, तो इन लोगों को इग्नोर आए नमः है सबसे बड़ा। आपको तो क्या करना है, आपको तो इनसे बचकर चलते हुए क्या करना है वो देखिए। व्याकरण है, साहित्य है, काव्यशास्त्र है, ठीक है। इसके अलावा जैसे मान लो मनोविज्ञान है फर्स्ट ग्रेड में और सेकंड ग्रेड में जैसे शिक्षण विधियां हैं, ठीक है। ये पार्ट, इनमें से ये जो पार्ट है ना, ये ये नहीं कह सकते कि किसी का भी पक्का होगा, क्योंकि इसमें से कई बार पेपर ऐसा खतरनाक आ जाता है कि कई बार बट्टे में से बट्टा भी आ जाता है और कई बार होता है कि पार नहीं पड़ती फिफ्टी वन। तो ये पार्ट कभी पक्के नहीं होते हैं। इनको तो इस तरह से तैयार करो जिससे हमारा औसत से प्लस रहे, सरल आ जाए तो पूरे कर देंगे, वरना एक एवरेज स्तर से ऊपर रहे। ये दो पार्ट ऐसे हैं जो बहुत बड़े बड़े पार्ट होते हैं, लगभग 40 प्लस 40 प्लस क्वेश्चन वाले होते हैं ये दो पार्ट। आप दोनों को, आपको ये पार्ट जो है ना, ये सबसे ज्यादा मजबूत करना चाहिए, क्योंकि एक तो ये फिक्स है, एक तो ये फिक्स है कि संज्ञा से जब प्रश्न आएगा तो वो मतलब अप्लाइड वाला आएगा कि भाई आपको संज्ञा टॉपिक आता है समझ में, समझ में आया हुआ है तो आप कर पाओगे। या फिर दूसरा आएगा जैसे विलोम शब्द पर्याय रटा हुआ है, विलोम पर्यायवाची रटे हुए हैं तो आप कर दोगे। तो ये फिक्स पैटर्न पर होते हैं। साहित्य जो होता है या तो समझा हुआ या रटा हुआ, दो ही पैटर्न चलते हैं इसमें भी। तो आपके सम, अगर समझा हुआ है अप्लाइड क्वेश्चन आ गया तो आप वैसे कर दोगे, और वरना इन पार्ट को मजबूत करने का पूरा पूरा प्रयास करो। अब बात कर दो सर काव्यशास्त्र। काव्यशास्त्र भी एक ऐसी चीज है जो हर मतलब ये क्या है कि हर किसी स्टूडेंट के समझ में थोड़ा कम बैठती है। कुछ स्टूडेंट बहुत अच्छा पकड़ बना लेते हैं और कई स्टूडेंट्स के थोड़ा कम बैठती है। ठीक है, इस बार मैं तो एकदम निम्न स्तर का स्टूडेंट जो है ना बुद्धि में, उसको भी मैं काव्यशास्त्र बढ़िया तरीके से बताऊंगा कि उसको भी समझ आएगा, वो भी पांच पांच छह छह उदाहरण जो है उंगलियों पे बोल पाएगा। इस तरह से काव्यशास्त्र करवाऊंगा, चिंता मत करो। लेकिन ये दो पार्ट आपको मजबूत करने हैं, व्याकरण और साहित्य। इसीलिए मैं व्याकरण की प्रश्नोत्तरी भी धीरे धीरे स्टार्ट कर रहा हूँ, क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ, ताकि आपकी व्याकरण भी स्ट्रॉन्ग करें। क्योंकि अगर आप यहाँ पर लगभग 90 प्लस क्वेश्चन कर लेते हो ना तो आप लीड ले जाते हो। फिर आप इन, इन दो तीन पार्ट जो होते हैं, एक स्नातक वाला और रह गया, स्नातक वाला, अगर आप इन तीनों में दस इंटू तीन यानी तीस तीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन भी कर देते हो ना, तो आप देख लीजिए कितना होता है, 120 का स्कोर होता है। एक छोटा सा एग्जाम्पल बताया मैंने, एग्जैक्ट आंकड़ों पर नहीं जाना, ठीक है ना। तो मजबूत करने का प्रयास करें, तभी सिलेक्शन होता है। और माइनस मार्किंग से बचें, इसीलिए मैं आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए थोड़ा सा बोलता रहता हूं, ठीक है। चलिए, तो शिवराज भूषण 105 अलंकार है, इस रचना पर कहते हैं जयदेव का जो चंद्रालोक है और मतीराम की जो ललित ललाम है, मतीराम की जो ललित ललाम है उसका प्रभाव देखने को मिलता है। तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट बात हो गई। उसके बाद भूषण उल्लास, भूषण हजारा, दूषण उल्लास, ये भी इनकी रचनाएं हैं। शिवा बावनी में शिवाजी की प्रशंसा है और छत्रसाल दशक में छत्रसाल की प्रशंसा में लिखा गया है। तो इसमें आज तक यही पूछा गया है कि कौन सा किसकी प्रशंसा में लिखा गया है, बस इतना ही याद करें। इसके अलावा भूषण में से और कुछ विशेष बात नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। और तो भूषण, हाँ, इन्होंने एक, एक चीज है, हालांकि ये नेट के लायक है, मैं बता देता हूं, ये नेट के लायक चीज है। इन्होंने क्या किया था, एक भाविक छवि, भाविक छवि नाम से नए अलंकार का प्रयोग किया था। एक नया अलंकार लेकर आए थे जिसका नाम था भाविक छवि। ये एक नए अलंकार का प्रयोग इन्होंने किया था जिसका क्या नाम था, भाविक छवि। तो ये एक बात इंपॉर्टेंट आती है। और ऐसा शिवा बावनी में बावन कवित हैं, इसमें कवित कितने हैं, बावन कवित हैं। ये तो शायद मेरे नोट्स में लिखा हुआ होगा मेरे ख्याल से। शिवा बावनी जिनके पास नोट्स हैं उनके पास देख लेना, शिवा बावनी में बावन कवित हैं। और छत्रसाल की जो प्रशस्ति है छत्र, इसमें है दोस्तों दस कवित। कितने हैं, दस कवित छंद हैं, ठीक है। इसमें कवित छंद है, उसमें बावन हो गए, ठीक है। और शिवराज भूषण में एक सौ पांच अलंकार हैं। देखिए एक सौ पांच अलंकार हैं, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए छंद कितने हैं तो आप देखिए तीन सौ छंदों वाला एक विशाल का एक ग्रंथ है ये। क्या है, कितने छंद है इसमें? तीन सौ बयासी छंद हैं विशेष रूप से, ठीक है ना। और तो इसमें कोई विशेष नहीं है, बस इसके अलावा इसमें और कोई विशेष नहीं है, ठीक है। आगे आइए, कुलपति मिश्र, जो हमारे परिवार का पति होता है, कुलपति होता है, जिसे हम कहते हैं कुलपति। जैसे हमारे परिवार में जब दादाजी होते हैं तो दादाजी, दादाजी के बाद पिताजी होते हैं, वो कब बनते हैं कुल के पति? जब साठ साल की उम्र हो जाती है तब वो पति का रूप धारण करते हैं। पति तो पहले ही बन जाते हैं, लेकिन फिर वो कुल के पति बन जाते हैं। पहले तो एक के पति होते हैं, फिर बाद में किसके पति हो जाते हैं? कुल के पति हो जाते हैं। कुल किसा? कुल मतलब पूरे घर परिवार का सदस्य, यानी कुल सदस्यों के पति यानी स्वामी। तो वो होता है साठ, रिटायरमेंट वाली उम्र में होते हैं कुल के पति, ठीक है। ये आगरा में, और ज्यादा मतलब कई बार पति पणो ज्यादा झाड़े नहीं, लोग भी ना आगरा भेज दिया करे कि तू आगरा में ही जा। जयपुर नरेश राम सिंह के दरबार में रहते थे। किसके दरबार में रहते थे? अब कुल के पति साठ साल की उम्र में बनते हैं। ये बात आपको आज तक पता थी क्या? नहीं पता थी ना। ये बहुत रहस्य वाली बात है जो मैं ही बता सकता हूं और किसी चैनल पे आपको नहीं बताई जाएगी। तो ये रस रहस्य, ये रस का रहस्य है। कुल का पति साठ साल की उम्र में बनता है और फिर आगरा जाता है राम सिंह जी से मिलने के लिए। आगरा जाता है राम सिंह जी से मिलने के लिए। ये रहस्य की बात है। यह मम्मट के काव्य प्रकाश का छाया अनुवाद है। मम्मट ने भी ऐसी बात कही थी, हमारे संस्कृत के आचार्य थे मम्मट, उन्होंने भी अपने काव्य प्रकाश में ऐसी ही बात कही थी। इसके अलावा संग्राम सार, कल इस ग्रंथ का एक मैंने दूसरा नाम दिया था, आप कमेंट बॉक्स में अगर बताएंगे तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। बताओ देखें, आपको मैंने बताया था, इसका दूसरा नाम बताया था द्रोण पर्व। द्रोण पर्व बताया था। इसका मतलब ये मैंने क्या बताया था? ये प्रबंध काव्य बताया था। बताया था कि नहीं बताया था? प्रबंधात्मक काव्य है, ठीक है। तो बस रस रहस्य और संग्राम सार और कुलपति मिश्र। इसके अलावा इसमें से अगर पूछेगा तो क्या पूछेगा, मुझे तो ऐसा कुछ लगता नहीं है। बस याद रखना सर्वांग निरूपक ग्रंथ है ये, ठीक है ना। ये जो रस रहस्य है सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। अब कुछ लोग कहते हैं कि कुलपति मिश्र का सर आप जन्म गलत बताते हो, और बिल्कुल गलत बताते हो, लिखते पता भी चलता है तो कुछ किताबों में सोलह सौ साठ दे रखा है, लेकिन कुछ किताबें रस रहस्य का जो सन है वो सोलह सौ सत्तर बताती है। तो अगर सोलह सौ सत्तर उसका सन है तो फिर इनका जन्म सोलह सौ साठ में नहीं है, यानी कहीं ना कहीं तो विरोधाभास है। तो ऐसा कोई ऑथेंटिक प्रमाण मिलेगा तब मैं आपको जरूर बताऊंगा। मैंने अभी तक चेक नहीं किया, तो मैं आपको देखो विरोधाभास रह सकता है वो मैंने आपको स्पष्ट कर दिया, क्योंकि रस रहस्य का जो सन है वो सोलह सौ सत्तर बताया जाता है, जबकि मैं हमेशा इसका कुलपति मिश्र का जो जन्म है वो सोलह सौ साठ बताता हूं, ठीक है। हाँ, अब देखते हैं महाराजा जसवंत सिंह। जसवंत सिंह ये जसवंत थड़ा वाले ही हैं जोधपुर के, सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जसवंत सिंह जी सोलह सौ सत्ताईस में इनका जन्म है। और जन्म हुआ कहाँ था? देखो थोड़ा गलत है, मारवाड़ में, सोलह सौ सत्ताईस मारवाड़ में इनका जन्म हुआ था। इनका ग्रंथ है भा-, जसवंत भाषो, भाषा भूषण, यही नाम है ना जसवंत सिंह का, भाषा भूषण, ठीक है। और नोट्स है ना आपके पास? हाँ नोट्स हैं, मुझे पता है। भाषा भूषण उसमें लिखा हुआ है, 212 दोहे हैं इसमें। इसके बाद इन्होंने दो सिद्धांत, बोध सिद्धांत सार, अपरोक्ष सिद्धांत और आनंद विलास। इंपॉर्टेंट एक तो ये ग्रंथ भाषा भूषण इंपॉर्टेंट है, एक आनंद विलास इंपॉर्टेंट है। इसलिए है इंपॉर्टेंट क्योंकि रस विलास, रसराज ये ग्रंथ तो बहुत मिलेंगे, श्रृंगार विलास, आनंद विलास आपको जसवंत सिंह जी के पास ही मिलेगा। सिद्धांत नाम से दो ग्रंथ है, बोध और सार, ये भी यही मिलेगा, भाषा भूषण भी यही मिलेगा, अपरोक्ष सिद्धांत भी इन्हीं की रचना है। उसके बाद आते हैं हमारे सबसे डेंजर कवि देव दत्त द्विवेदी, है ना। वो कौन सी पिक्चर है उसमें सुनील शेट्टी का नाम होता है, अक्षय कुमार का नाम होता है देव, है ना। 1673 देवदत्त 1673, इटावा, उत्तर प्रदेश। नगेंद्र के अनुसार इनके कुल 72 ग्रंथ हैं, लेकिन उपलब्ध कितने हैं? 15 ग्रंथ ही उपलब्ध हैं। कितने ग्रंथ उपलब्ध हैं? 15 ग्रंथ ही उपलब्ध हैं। ठीक है, कहा जाता है कि ये आचार्य कवि, आचार्य भी थे और कवि भी थे, समझ गए, आचार्य भी थे और कवि भी थे, और ये अनन्य संप्रदाय में, अनन्य संप्रदाय में दीक्षित थे, अनन्य संप्रदाय में दीक्षित थे। और जैसे कोई रीति का स्वभाव मानता है, कोई कुछ मानता है, ये जो है वो काव्य का रीति जो है, रीति को काव्य का द्वार मानते हैं। रीति क्या है? काव्य का द्वार है। ठीक है, रीत शुक्ल क्या कहते हैं कि रीति काल में देव बड़े ही प्रगल्भ और प्रतिभा संपन्न कवि थे। रीति काल के प्रतिभा संपन्न कवियों में देव का नाम अग्रगण्य है। देव का नाम सबसे पहले आता है, सबसे प्रतिभा संपन्न कवियों में है। ये अपने अक्खड़ स्वभाव के लिए प्रसिद्ध थे, इसीलिए किसी एक राजा के पास ये टिक कर नहीं रहे थे, अनेक राजाओं का आश्रय में इनको रहना पड़ा था। ये रीतिकाल के एकमात्र ऐसे कवि थे जिन्होंने अपनी मौलिक उद्भावनाएं दी थी, इसीलिए हम इनको जो है उद्भावक आचार्य में जो है नाम लेते हैं। वो अलग बात है कि कुछ कवियों ने उनकी स्वीकार नहीं की। तो एकमात्र ऐसे कवि हैं जिन्होंने अपनी क्या दी, मौलिक उद्भावनाएं दी थी, बाकी सबने तो व्याख्या की थी, इसलिए व्याख्याता आचार्य केशव चिंतामणि। समझ गए। रस शास्त्र की विवेचना करते हुए छल नामक संचारी भाव किसने दिया था? वो दिया था देव ने। इनके प्रिय अलंकार थे यमक और अनुप्रास। अभी कितनी बेसिक बात है छल वाली, लेकिन पेपर में पूछ ले, पूछ लेते हैं, क्योंकि छल आते ही दिमाग में कंफ्यूज होते हैं कि कहीं केशव तो नहीं था, क्योंकि केशव से कंफ्यूज होते हैं, नहीं था।
देव का कहना था अभिधा उत्तम काव्य है और मध्य लक्षणाहीन, यानी यूं कह सकते हैं कि ये अभिधा को सर्वश्रेष्ठ शक्ति मानते थे। अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणाहीन। और अब बात करते हैं इनके कुछ ग्रंथों की। सबसे पहले आप देखें इनका ग्रंथ है भाव विलास। क्या है? भाव विलास। ये कहते हैं मात्र इन्होंने 16 वर्ष की आयु में लिखा था आजम शाह के आश्रम में। इसमें याद रखना इंपॉर्टेंट क्या है, किसके आश्रम में लिखा था। वहां पे ज्ञानचंद के आश्रम में कौन सा था, भोगनाथ के आश्रम में कौन सा था, भाव सिंह हाड़ा के आश्रम में कौन सा था, जहांगीर के आश्रम में कौन सा था, ये विशेष याद रखना। यहां पे आजम शाह के, ये एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्यों कुशल विलास कुशल सिंह के आश्रय में, भवानी विलास भवानी दत्त वैश्य के आश्रय, आश्रय में, प्रेम चंद्रिका इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि राजा उद्योत के लिए और कहते हैं पैसे के लिए लिखी गई रचना एकमात्र रचना है। यानी किस रचना को इन्होंने मतलब पैसे कमाने के लिए लिखी थी वो है प्रेम चंद्रिका, यानी इन्होंने प्रेम को बेचकर पैसे कमाए थे, आप इसको यूं याद रख सकते हो। विषय वासना, और इसमें है क्या, इस प्रेम चंद्रिका में है क्या, तो इसमें विषय वासना के दुष्परिणाम और प्रेम का महात्म्य है कि जो कामुक प्रवृत्ति होती है, विषय वासना में जो डूबे रहते हैं, उसके दुष्परिणाम है और प्रेम का महात्म्य है, है ना, कि प्रेम की महिमा का वर्णन किया गया है, ठीक है। फिर बात करते हैं रस विलास। तो रस विलास जो है भोगीलाल के आश्रम में, रस विलास भोगीलाल, रस विलास भोगीलाल, है ना। अष्टयाम जो है, अष्टयाम में दिन के आठ प्रहरों के में नायक नायिका को विविध विलासों का वर्णन है। जो इनकी रचना है शब्द रसायन, जिसको काव्य रसायन भी बोलते हैं, ये दोनों अलग-अलग नहीं है, ये एक ही है। शब्द रसायन जिसको काव्य रसायन भी बोलते हैं, यह इनका सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। कैसा ग्रंथ है? सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। मतलब क्या हुआ कि इसमें शब्द शक्ति, नवरस, नायक नायिका भेद, रीति, गुण, अलंकार, छंद, सबका विस्तृत वर्णन है। तो इसीलिए इनका निम्न में से कौन सा सर्वांग निरूपक ग्रंथ है, तो वो है शब्द रसायन या फिर काव्य रसायन। है कि नहीं मजेदार बात? तो भाव विलास आजम शाह के आश्रम में, कुशल विलास कुशल सिंह के, भवानी विलास भवानी दत्त के, प्रेमचंद्रिका राजा उद्योत के लिए पैसे कमाने के लिए, विषय वासना के दुष्परिणाम है इस रचना में, प्रेम का महात्म्य है। रस विलास जो है भोगीलाल के आश्रय में है, अष्टयाम है। फिर आइए, अभी तक तो देखिए इतने ग्रंथ पढ़े हैं। देव शतक नाम से जो इन्होंने ग्रंथ लिखा था, ये था आध्यात्मिक ग्रंथ। ये अध्यात्म से भरा पूरा ग्रंथ है। क्या है? आध्या, नाम भूल गया मैं, देव शतक। देव शतक के बारे में मैंने कुछ लिखा था क्या नोट्स में? नहीं लिखा, ठीक है, कोई विशेष है भी नहीं। हाँ, कुछ विशेष नहीं है। देव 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 नहीं, ठीक है, कोई विशेष नहीं है। ठीक है, आध्यात्मिक ग्रंथ है। जाति विलास जो इन्होंने ग्रंथ लिखा है, इसमें विभिन्न प्रांतों की स्त्रियों के बारे में वर्णन है। ठीक है, फिर इन्होंने जो देव माया प्रपंच लिखा, ये ग्रंथ इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नाम तो इसका देव माया प्रपंच है, लेकिन कृष्ण कवि की प्रबोध चंद्रोदय का अनुवाद है। कृष्ण कवि जो हैं संस्कृत के, उनकी एक रचना है प्रबोध चंद्रोदय, उसका अनुवाद जो है इन्होंने देव माया प्रपंच नाम से किया था। इन्होंने जो एक देव शतक लिख दिया, देव माया प्रपंच, एक देव चरित्र और लिखा, ये प्रबंधात्मक काव्य में भगवान कृष्ण के चरित्र हैं। नाम रखा देव चरित्र, लेकिन इसमें कृष्ण के चरित्र का वर्णन किया गया है। राग रत्नाकर नाम से जो इन्होंने ग्रंथ लिखा था, राग रत्नाकर, ये एक संगीत विषयक ग्रंथ है। जैसा कि इसका नाम से ही पता चल रहा है, राग, तो राग रत्नाकर मतलब ये संगीत विषयक जो है वो ग्रंथ है। प्रेम तरंग, प्रेम तरंग, प्रेम चंद्रिका लिखी थी इन्होंने, राजा उद्योत, है ना। लेकिन प्रेम तरंग में नायक नायिका भेद और श्रृंगार वर्णन है, नायक नायिका का भेद है और श्रृंगार वर्णन है। फिर आता है इनकी सुख सागर तरंग, ये एक रचना इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूं और मजा आ जाएगा आपको सुन के। अंग भेद संबंधी काव्य है, काव्य के विविध अंगों का वर्णन कवित सवैया छंदों में है। ये तो बहुत नॉर्मल बात है, लेकिन एक बात बताता हूं आपको आज तक शायद नहीं पता होगी, और वो बात यह है कि इस रचना को नायिका भेद का, नायिका भेद का विश्वकोश कहा जाता है। नायिका भेद का विश्वकोश कहा जाता है। बताओ देखें, नायिका भेद का विश्वकोश कहा जाता है, इसलिए ये सुख सागर तरंग जो है इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देव ने तात्पर्य और नामक चौथी एक शब्द शक्ति की उद्भावना की, किंतु उसे मान्यता नहीं मिली। तात्पर्य नामक एक चौथी, तीन शब्द शक्तियों के अलावा चौथी शब्द शक्ति दी। यहाँ ठा कौन हो देव ने कि मारे तो तीन ही पार कौन पड़ रही, बा लक्षणा शब्द शक्ति आज तक समझ कौन आवे, बार बार समझा, लेकिन अस्सी भेद है विश्वनाथ के अनुसार। विश्वनाथ ने जो साहित्य दर्पण लिखा है उसमें बताएं कि लक्षणा शब्द शक्ति के अस्सी भेद हैं, तो अपने से तीन ही पार नहीं पड़ रही, इन्होंने चौथी और दे दी। भला हो जिनको, जिनका भला हो उनका जिन्होंने इसको मान्यता नहीं दी। देव के छल नामक संचारी भाव के बारे में रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि छल अवहिता नामक संचारी भाव के अंतर्गत आ जाता है, इसलिए इसको भी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो कुल मिला के मान्यता नहीं दी तो आप बच गए, वरना आज आपको चौथी तात्पर्य नाम की एक रीति और है, शब्द शक्ति और है, वो भी आप लोगों को पढ़नी पड़ती। तो देख लीजिए आपने कितने ग्रंथ पढ़ लिए, भाव विलास, कुशल विलास, भवानी विलास, रस विलास, तो चार और एक विलास और है इस साइड कौन सा है, इस साइड एक विलास और जाति विलास, ये पांच तो इनके विलास हैं, भाव विलास, कुशल विलास, भवानी विलास और रस विलास और जाति विलास। फिर आप देखिए प्रेम चंद्रिका है, देव माया प्रपंच है, देव चरित्र है, देव शतक है, है ना, और शब्द रसायन, काव्य रसायन हो गई, अष्टयाम हो गया।
राग रत्नाकर है, प्रेम तरंग भी है, सुख सागर तरंग भी है, दो बार तरंगे भी हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये कुल मिला के आपकी जो आज की क्लास है वो संपन्न होती है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ आ रहा होगा और जितना पढ़ाया उतना रिवीजन करते रहिए। बहुत जल्द 21 टेस्ट के टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं आपके हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर। आपने अगर टेस्ट सीरीज नहीं खरीदी है, नोट्स नहीं निकालें तो ज़रूर निकालें, और वहाँ पर कुछ आपको हैंड रिटन नोट्स भी धीरे धीरे मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप जब भी वो एक एक पेज के हैंड रिटन नोट्स देखो तो उसको आप अपने रजिस्टर या नोट्स के आसपास उतार लें। मतलब पेपर आने से पहले, पेपर आने से पहले जो है अपने कोशिश ये करनी है कि एक बार पूरा बढ़िया सिलेबस रिवीजन कर लेना है, ताकि खुद का आत्मविश्वास बढ़े कि नहीं यार अब की बार सीट निकाल लेंगे। मेरे पास मैसेज आते रहते हैं कि सर इस बार हमें ऐसा लग रहा है कि हम सही जगह हैं वगैरह। मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूं, देखिए आप ये ना सोचिएगा, क्योंकि जो जेलेसी प्रवृत्ति के होंगे वो ये सोचेंगे मैं अपनी तारीफ कर रहा हूं। मुझे स्टूडेंट्स के जो मैसेज आते हैं ना चला कर, तब मैं उनके स्क्रीनशॉट लगा देता हूं, ताकि पता चले कि हम जो कर रहे हैं ना वो निस्वार्थ भाव से है। निस्वार्थ कैसे है? आप कहोगे सर आप तो है ना टेस्ट सीरीज में पैसा ले रहे हो। नहीं, ये तो देखो लागत मूल्य लेना पड़ेगा। आप सब जानते हैं कि एक क्लास देने में भी बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत के साथ साथ आर्थिक जो है वो भी आ, मतलब उठाना पड़ता है खर्चा, तो वो चीज़ समझते हैं आप लोग, तो थोड़ा बहुत तो लागत मूल्य लेना पड़ता है, इसके बिना तो काम चलेगा कैसे। दूसरी बात निस्वार्थ ऐसा है कि हम लोग अपनी जो पर्सनल लाइफ को है ना दरकिनार करते हुए रात दिन जो है आपको ये क्लासेस दे रहे हैं ना, मेहनत करके दे रहे हैं, आपको अच्छा बेहतर देने का प्रयास कर रहे हैं, किताबें अच्छी अच्छी पढ़ रहे हैं, आप लोगों के लिए अच्छी पढ़ रहे हैं। हमने खुद के लिए कभी नहीं पढ़ी अच्छी, लेकिन आप लोगों के लिए अच्छी पढ़ रहे हैं। हाँ, इसमें एक भावना ये भी है कि हम औरों से बेस्ट दें, तब हम जो लोग हैं बस स्टूडेंट्स के दिलों तक राज करेंगे। और बिल्कुल हमारा एक ही उद्देश्य है कि आप सबके दिलों तक राज करना। और आप लोगों को, आप लोगों को अगर अच्छी लग रही है क्लासेस तो आप गुरु दक्षिणा के रूप में बस एक ही बात जारी रखें, ईमानदारी से शेयरिंग फुल करें। मैं ये बात कहूँगा, कुछ लोग बोलते हैं सर आप लाइक शेयर का नहीं बोलते, मैं तो कहूँगा, मैं तो कहूँगा क्योंकि ये आज समय की मांग है, जो दिखता है वही बिकता है। स्टूडेंट्स को पता तो चले, एक बार शेयर कब तक करना, जब तक स्टूडेंट्स क्लास देख ले। हाँ, उसको अगर मान लो अच्छी लगेगी तो कंटिन्यू रहेगा, अदरवाइज नहीं देखेगा। बस इसलिए बोलता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, जुड़े रहिए एनडीसी क्लासेस से। बहुत जल्द हम फर्स्ट पेपर भी स्टार्ट करने जा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर।